बता दें कि uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी आज यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी कि UCC को विधानसभा सदन में पेश कर दिया है। बिल पर चर्चा की मांग को लेकर विधानसभा में हंगामा कर रहा है विपक्ष। वहीं विपक्ष के हंगामे के बीच सदन की कार्यवाही दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। uttarakhand vidhansabha में UCC विधेयक पास होने के बाद कानून बन जाएगा। आपको बता दें कि ये कानून के साथ साथ ये विधेयक बन जाएगा और इसके साथ ही uttarakhand देश में UCC लागू करने वाला आजादी के बाद पहला राज्य बन जाएगा। सूत्रों का कहना है कि मसौदे में 400 से अधिक धाराएँ शामिल है, जिसका लक्ष्य पारंपरिक रीति रिवाज से उत्पन्न होने वाली विसंगतियों को खत्म करना है। uttarakhand vidhansabha में UCC बिल पेश कर दिया गया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के द्वारा यह बिल पेश किया गया है और ये बिल पेश होने के बाद ये एक विधेयक बन जाएगा, जिसके बाद इसे राज्यपाल के पास भेजा जाएगा। विपक्ष इस पर लगातार हमलावर है, विपक्ष इस पर चर्चा की मांग कर रही है। वहीं विपक्ष के हंगामे को देखते हुए सदन की कार्यवाही दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। विपक्ष और सत्ता पक्ष हर किसी को इस बीच ड्राफ्ट सौंपा गया है, दो बजे तक का समय दिया गया है और इस बीच दो बजे इस पर चर्चा होनी है। ये बड़ी जानकारी आप तक पहुँचा रहे हैं, जहाँ पर दो बजे तक के लिए विधानसभा की कार्यवाही स्थगित कर दी गई है। दो बजे तक ये कार्यवाही स्थगित है। दो बजे एक बार फिर से UCC बिल पर चर्चा होनी है। विपक्ष लगातार चर्चा की मांग कर रहा था और इसी बीच अब हंगामे के बीच सदन की कार्यवाही दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के द्वारा UCC का बिल विधानसभा में पेश किया गया। इस दौरान सत्ता पक्ष की तरफ से, बीजेपी के विधायकों की तरफ से जय श्री राम के वंदे मातरम, जय श्री राम और भारत माता की जय के नारे भी लगाए गए। और ये वो तस्वीर है जब विधानसभा में UCC का बिल पेश किया गया था। और इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे संवाददाता उपेंद्र सिंह राणा हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। उपेंद्र, विधायक के विधायकों ने जिस तरीके से नारेबाजी की, लेकिन विधानसभा में बिल पेश हो गया है, दो बजे तक के लिए कार्यवाही स्थगित कर दी गई है। दो बजे इन तमाम मुद्दों पर, UCC के मुद्दे पर चर्चा होनी है। क्या कुछ पूरी जानकारी आपके पास है, विस्तार से बताइए।
आ, बिल्कुल, जिस प्रकार से जो जब सदन की कार्रवाई हुई, सदन की कार्रवाई होने के बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के द्वारा जो है आ, जो जिस प्रकार से UCC विधेयक को जो है सदन के पटल पर जो है वो रखा गया है और अब दो बजे तक जिस प्रकार से सदन की कार्रवाई को स्थगित किया गया और उसके बाद दो बजे के बाद जो है उस पर चर्चा होनी है।
जी। हम्म।
हालाँकि जैसे ही विधेयक को जब सदन के अंदर रखा गया था तो जय श्री राम के नारे और भारत माता की जय के नारों के साथ पूरा सदन जो है वो गूंज उठा था।
जी।
और हालाँकि विपक्ष के नेताओं ने यहाँ तक कहा कि जब हम जो है इस तरीके की जो है हूटिंग या इस तरीके के जिस प्रकार से हल्ला अगर सदन के अंदर करते हैं तो शांति भंग होने को लेकर जो है पीठ की ओर से जो है निर्देश दिए जाते हैं। लेकिन इस पर साफ तौर पर जो है जिस प्रकार से जो भाजपा के विधायकों के द्वारा जय श्री राम के नारे जिस प्रकार से सदन के अंदर लगाए गए थे, उसको लेकर पूरी तरीके से जो है पूरा सदन जो है वो गूंज उठा था।
जी।
अब दो बजे के बाद जो है UCC पर चर्चा होनी है। जिस प्रकार से संसदीय कार्य मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल से जब हमारी अभी बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि विपक्ष के पास जो है अब पूरा पर्याप्त समय है कि वह जो है दो बजे तक जो है इस पूरी जो ड्राफ्ट है उसको जो पढ़े हैं, अगर उसके बाद भी उनको यह लगता है कि समय पर्याप्त नहीं है तो उसके उनके बाद भी उसके पास जो है कल का भी समय है, कल भी जो है वो अगर चाहते हैं कि कल भी उनको समय दिया जाए तो वो कल का समय लेने के बाद जो है उस पर चर्चा कर सकते हैं, क्योंकि हम तभी इस पूरे बिल को जो है वो लागू करेंगे जब उस पर व्यापक चर्चा होगी और पूरी व्यापक चर्चा होने के बाद जो है इसको लागू किया जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी कि जैसे ही ये लागू होगा तो उनका ये कहना था कि uttarakhand यह पहला राज्य बन जाएगा कि जहां पर UCC जो है वो लागू होगी और सभी को एक समान समान कानून जो है यहाँ पर जो है वो लागू हो जाएगा। क्योंकि जिस प्रकार से कानून में ये कहा जा रहा है कि कई सारे प्रावधान जो है वो रखे गए हैं, खासतौर पर जिस प्रकार से जो विवाह को लेकर जो एज का जो वो रखा गया था उसमें विवाह के समय पुरुष की आयु इक्कीस वर्ष और स्त्री की अठारह वर्ष पूरी हो, इस तरीके के प्रावधान जो है वो रखे गए हैं।
जी। हम्म।
यानी कि आयु सीमा को भी बढ़ाया गया है, क्योंकि ये कहा गया है कि तब जो है जो लड़कियां हो या लड़के जो है वो बालिग हो जाएंगे और उसके बाद जो है वो शादी कर सकते हैं और उसके साथ साथ जो है वो अपनी पढ़ाई जो है वो पूरी कर सकते हैं ताकि उसके बाद वो शादी कर सके, इस तरीके का प्रावधान जो है इसमें रखा गया है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
साथ ही जिस प्रकार से जो बच्चों को लेकर एक जो रखा गया है कि माना अगर कोई बच्चा जो है जिस प्रकार से अनाथ हो जाता है तो उसके बाद उसकी जो परवरिश का जो जिम्मा है उसके ग्रैंडफादर को जो है वो दिया जाए, यानी कि उनके जो ग्रैंडफादर होंगे उनको जो है इसका उनको जो है परवरिश का हिस्सा जो है वो दिया जाएगा।
जी। हम्म।
उसके साथ साथ ये भी देखा गया है कि जब देखा गया है कि जब दोनों पति पत्नियों के बीच जब तलाक हो जाता है तो अलग अलग प्रावधान जो है तलाक के समय था कि पत्नी के लिए अलग और पति के लिए अलग प्रावधान था।
हम्म। जी।
अब इन दोनों प्रावधानों को जो है एक समान जो है वो रखा गया है, यानी कि जो पत्नी पर जो कानून लागू होगा वही पति पर जो है वो लागू होगा। यानी कि अगर जब किसी पति मतलब अगर तलाक होता है, अगर उसकी पत्नी अभी है तो वो दोबारा शादी जो है वो तब तक नहीं कर सकते जब उसकी दोनों की सहमति नहीं बनती।
जी। हम्म।
यानी कि इस पर भी जो है साफ तौर पर जो है कानून में प्रावधान जो है वो रखा गया। इसी तरीके से कई सारे प्रावधान जो है UCC को लेकर जो है वो रखा गया है। हालांकि अभी जो है ड्राफ्ट को पूरा पढ़ा नहीं गया है, लेकिन जो मेन मेन बिंदु हैं वो इस तरीके से जो है उसमें देखा गया है।
हम्म।
जैसे ही ड्राफ्ट को पूरा पढ़ा जाएगा और सदन के अंदर जब इस पर चर्चा होगी तो देखना होगा कि किस तरीके से जो है ड्राफ्ट में प्रावधान रखे गए हैं और विपक्ष की ओर से किस तरीके से आपत्ति जो है इन कानूनों पर जो है वो लगाया जाता है।
हम्म।
क्योंकि विपक्ष का ये मानना है कि uttarakhand में कई सारे जाति, धर्म और कानून के धर्म के लोग जो है वो रहते हैं।
जी।
जिस प्रकार से इस पर जनजातीय के लोगों के लिए कोई भी कानून जो है उसका प्रावधान जो है वो नहीं रखा गया है, जबकि यहाँ पर कई सारी ऐसी जनजातियाँ हैं जो यहाँ पर कई सालों से, कई वर्षों से जो है वो रह रही है।
हम्म। हम्म।
इस तरीके का प्रावधान उनके लिए जो है वो नहीं रखा गया है, तो उनके लिए खास क्या है, उसको लेकर सरकार की क्या स्टैंड है, इस पर जो है वो ध्यान देने वाली बात है।
जी। हम्म।
तो इस पर भी कहीं ना कहीं विपक्ष जो है वो सवाल उठा सकता है और उस पर जो है तो चर्चा करेगा।
हम्म।
दूसरा, जिस प्रकार से देखा गया है कि सदन के बाहर भी उनके जिस प्रकार से विपक्ष की ओर से कहा गया है कि जो समय है वो पर्याप्त नहीं दिया गया है और जो ड्राफ्ट है उसको पहले ही हमें जो है वो दिया जाना चाहिए था, और ताकि हमारे पास पर्याप्त समय हो, हम उसको एक दिन तक पूरी पूरी स्टडी जो है उस ड्राफ्ट की कर सकते थे और उसके बाद जो है उसकी चर्चा जो है विधिवत तौर पर जो है।
हम्म। हम्म। उपेंद्र जी, उपेंद्र यहीं पे आपको रोकना चाहूँगी। इस बीच सतपाल महाराज क्या कुछ कह रहे हैं सुनवाते हैं।
समान आचार संहिता का कानून बनना चाहिए। उस समय क्योंकि पार्टीशन हो रहा था तो पार्टीशन के कारण ये उस समय लागू नहीं किया गया, पर इसके लिए कहा गया कि उपयुक्त समय में इसको लागू किया जाएगा। आज वो ऐतिहासिक दिन है, आज़ाद भारत के अंदर UCC हम ला रहे हैं, यहाँ से इसको पास करके और पूरे देश के लिए नज़ीर बनेगा, एक उदाहरण बनेगा। इसके अंदर कुछ बातें रखी गई हैं और मैं ये भी बताना चाहूँगा कि सऊदी अरब के अंदर UCC है, टर्की के अंदर UCC है, इंडोनेशिया के अंदर UCC है, नेपाल के अंदर UCC है, फ्रांस, अजरबैजान, जर्मनी, जापान और कनाडा। तो इसमें मुस्लिम देश भी आते हैं, इसमें बड़े डेवलप्ड कंट्रीज भी आती हैं जहां UCC आज लागू है। हमारे देश के अंदर गोवा के अंदर, क्यों जब पोर्चुगीज टेरिटरी थी तो वहां पर यह लागू था, उसके बाद भारत ने उसको स्वीकार कर लिया, अंगीकार कर लिया। परंतु आजाद भारत के अंदर uttarakhand पहला राज्य बनेगा जहां की UCC लागू होगा। इसके अंदर महिला को मजबूत करने का अभिप्राय है, लक्ष्य है, महिला सशक्तिकरण का लक्ष्य है, उसको देखते हुए हम इसको ला रहे हैं। और जो इसका विरोध भी कर रहे हैं, जब इसका पूरा अध्ययन करेंगे बिल का, तो उनका विरोध भी नगण्य हो जाएगा। इसमें बाल विवाह को रोका गया है निश्चित रूप में, the girl should be matured होनी चाहिए और इसमें 18 से 21 साल की अवधि रखी गई है। लड़की की अवधि जो है 18 साल रखी गई है, पुरुष की अवधि 21 साल रखी गई है, मैरिजेबल एज है ये। उसके साथ साथ जो लिविंग रिलेशनशिप है वो आपको रजिस्टर करनी होगी। रजिस्टर ना करने से बहुत से केसेस होते हैं, बहुत सी विसंगतियां पैदा होती हैं और बहुत से अपराध पैदा हो जाते हैं, तो ये रजिस्टर करनी होगी। विशेषकर इस बिल के अंदर कोई भी व्यक्ति को हम नाजायज औलाद नहीं कह सकते हैं, तो व्यक्ति को एक सम्मान दिया गया है, नारी को सम्मान दिया गया है, ये इस UCC का लक्ष्य है। ट्राइबल कम्युनिटी को इसलिए किया गया कि उनकी जो विचारधाराएं, उनकी परंपराएं हैं, धीरे धीरे जब वो सीखेंगे, क्योंकि देखिए हमारे जौनसार भाबर के अंदर जो है पॉलीएंड्री है। पॉलीएंड्री माने ज़्यादा पति हैं, एक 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 विवाहता के तीन तीन चार चार पति होते हैं, जैसे पांडवों के थे, वो वहां प्रैक्टिस चल रही है। पर आज क्योंकि एजुकेशन का प्रचार प्रसार इतना ज्यादा हो गया है कि धीरे धीरे वो भी खत्म हो चुकी है। आज किसी रिमोट एरिया में आप प्राप्त ऐसा पाएंगे, अदरवाइज ये रहा नहीं है। तो धीरे धीरे उन सेगमेंट्स को भी हम एजुकेट करने के बाद इसी UCC में ले आएंगे। परंतु अभी उनकी, क्योंकि उनकी परंपराएं ऐसी हैं, रिमोट एरियाज में वो लोग हैं, बहुत ही सदूर इलाके में बसे हुए हैं, इसलिए उनकी परंपराओं का सम्मान करते हुए उसको एक्सक्लूड किया गया है। अब जैसे अंडमान के अंदर लोग बसे हुए हैं, वहां हम कुछ करेंगे।
और सतपाल महाराज को सुन रहे थे आप, जहां पर UCC में क्या-क्या बदलाव होंगे ये तमाम बातें उनकी तरफ से कही गई है। आपको बता दें कि जो नियम बदले जाएंगे वो सतपाल महाराज बताते नजर आए। और इसी पर हमारे साथ लगातार उपेंद्र सिंह राणा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उपेंद्र, अपनी बातें पूरी कीजिए।
देखिए दीपा, बिल्कुल जिस प्रकार से अभी पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने भी कहा कि किस तरीके के प्रावधान जो हैं वो UCC में जो है वो रखे गए हैं।
जी।
उनका ये भी कहना था कि फॉरेन कंट्रियों में भी इस तरीके के प्रावधान जो है वो UCC जो है वो लागू की गई है और जिस प्रकार से यहाँ पर सभी को जो है वो समान कानून जो है वो दिए गए हैं।
हम्म।
खासतौर पर बाल विवाह को रोकने के लिए खासतौर पर प्रावधान जो है वो लाए गए हैं।
हम्म।
जिस प्रकार से अठारह और इक्कीस वर्ष जो है लड़की और लड़के की आयु में जो है उसको बढ़ाया गया है। दूसरा, जिस प्रकार से उनका उन्होंने कहा कि शादी का जो रजिस्ट्रेशन है वो करना बहुत अनिवार्य है, चाहे वो शहरी इलाकों में रह रहे हों या ग्रामीण इलाकों में।
हम्म।
अगर ग्रामीण इलाकों में भी रह रहे हैं तो उनको भी अपना शादी का रजिस्ट्रेशन जो है वो करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये देखा गया है कि कई ज़्यादा जो है जिस प्रकार से घटनाएं होती है और कई बार ये, ये पता नहीं लग पाता है कि शादी हुई भी है या नहीं, तो यानी कि मैरिज सर्टिफिकेट होना जो है वो काफ़ी अनिवार्य जो है वो रखा गया है। दूसरा, जिस प्रकार से तलाक को लेकर जो है वो साफ तौर पर यह कहा गया है कि सभी को सब दोनों के लिए जो है वो कानून रखे गए हैं। दूसरा, जिस प्रकार से जो शिद्दत और जो हलाला जो है उस पर जो है वो रोक लगाई गई, यानी कि मुस्लिम महिलाओं को लेकर भी इस कानून में जो है वो प्रावधान जो है वो रखे गए हैं, यानी कि हलाला और शिद्दत के पर जो है वो रोक लगाई गई है।
हम्म।
जिस तरीके से कई बार ये देखा गया था कि शादी के बाद अगर पति अगर जो है तीन तलाक अगर दे देता है तो उसके बाद जो है हलाला और शिद्दत पर जो है वो उस तरीके से जो है दोबारा से जो है अपनाने की जो प्रक्रिया देखी गई थी उस पर जो है वो रोक जो है वो लगाई गई है। इस तरीके से कई सारे कानून जो है UCC में जो है वो लाए गए हैं, जिसको लेकर कहीं ना कहीं भाजपा तो अपनी पीठ थपथपा रही है, दूसरी ओर जो है कांग्रेस हालांकि अब जो है इसको रीड करेगी।
हम्म। जी।
रीड करने के बाद जब सदन में की कार्रवाई जब शुरू होगी उस किस तरीके से उसका विरोध जताती है, विरोध किस किस बिंदुओं पर होता है, ये देखने वाली बात होगी। क्योंकि विपक्ष का मानना है कि जो भी जाति समुदाय से हटकर अगर कोई कानून जो है अगर लागू किया जाएगा तो उसका जो है सदन के अंदर जो है वो विरोध जो है वो किया जाएगा।
जी। जी। लेकिन उपेंद्र, इस पूरे मामले पर जो विपक्षी नेता हैं या फिर यूं कह लें कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, पूर्व सीएम रहे हरीश रावत, उनका कहना है कि सरकार जो है वो तमाम नियमों को तोड़कर ये कानून ला रही है।
देखिए, विपक्ष का ये कहना है कि जाति धर्म को, एक विशेष जाति धर्म को जो है आगे रखकर जो है इसको जो है ये कानून जो है वो लाया जा रहा है और ख़ास तौर पर वोट बैंक की राजनीति करने के लिए जो है इस तरीके के कानून जो है वो लाए जा रहे हैं।
हम्म।
क्योंकि लोकसभा चुनाव नज़दीक हैं, उसको देखते हुए जिस प्रकार से देखा गया है कि लगातार एक एजेंडा लेकर जो सरकार चलती है धर्म विशेष का, उसी धर्म विशेष के एजेंडे के साथ जो है सरकार चल रही है और उसके तहत जो है UCC कानून को जो है अब चुनाव के समय पर लाया गया है। और विपक्ष का ये मानना है कि आ, कानून अगर लाना ही चाहती है तो इससे पहले सरकार ने कानून को लागू क्यों नहीं किया, क्यों सरकार जो है सिर्फ लोकसभा चुनाव का इंतजार कर रही थी। जैसे लोकसभा चुनाव आ, का समय जो है अब काफ़ी कम बचा हुआ है, उसके बाद जो है कानून को जो है वो लाया जा रहा है। यानी कि साफ तौर पर ये ये दिखाता है कि सरकार सिर्फ जो है चुनाव को देखते हुए जो है ये कानून लाना चाहती है और सिर्फ धर्म की राजनीति, एक धर्म विशेष के लिए जो है ये कानून जो है वो लेकर आ रही है।
जी।
लेकिन अब ये देखना होगा कि सर जिस प्रकार से सदन की ओर से अब विपक्ष को पूरी कॉपी जो है वो पढ़ने के लिए दी गई है, आ, किस पर विरोध जताती है, क्या ऐसे कानून हैं जिसको लेकर विपक्ष को लगता है कि एक धर्म विशेष को लेकर जो है ये कानून लाया गया है या उसको टारगेट करने के लिए जो है ये कानून लाया गया है, ये भी देखना होगा।
हम्म। हम्म।
साथ ही साथ ये भी देखना होगा कि क्या जाति विशेष पर ही ये कानून बनाए गए हैं या कुछ अलग प्रावधान जो है इस कानून में रखे गए हैं।
जी। जी।
क्योंकि जिस प्रकार से संसदीय कार्य मंत्री का कहना है कि विपक्ष जो है तुष्टिकरण की राजनीति जो है वो करता आया है, हमने जो भी बड़े बिल अगर पेश किए हैं उसका लगातार जो है विपक्ष की ओर से जो है वो विरोध भी किया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज जब UCC का बिल जो है वो लागू किया जा रहा है तो उसका भी तुष्टिकरण की राजनीति जो है विपक्ष कर रहा है और लगातार जो है उसका विरोध कर रहा है।
हम्म।
हालांकि विपक्ष का मानना है कि हम कानून के विरोध में नहीं हैं, हम चाहते हैं कि कानून लागू हो, लेकिन उस कानून पर चर्चा होनी बहुत अनिवार्य है, उस पर चर्चा होनी चाहिए और एक दिन में ये पूरी चर्चा नहीं हो सकती, इसके लिए पर्याप्त समय।
जी। हम्म। जी उपेंद्र, ये कहीं ना कहीं विपक्ष की तरफ से कहना है, लेकिन अगर मुस्लिम पक्ष की बात कर ले तो मुस्लिम पक्ष इस कानून के बहिष्कार करते नजर आ रहे हैं। मुस्लिम पक्ष की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमारे साथ भेदभाव हो रहा है। जब एक देश एक कानून की बात हो रही है, हर किसी वर्ग को, हर वर्ग को, हर किसी को ध्यान में रखते हुए जब ये कानून बन रहा है तो मुस्लिम पक्ष की तरफ से इसका बहिष्कार क्यों किया जा रहा है?
देखिए, मुस्लिम पक्ष का ये मानना है कि जिस प्रकार से जो हलाला शिद्दत पर रोक लगाई गई है, दूसरा उनका ये कहना है कि जिस प्रकार से आ, कोई भी जो है वो गोद जो है वो बच्चे को ले सकते हैं या गो, अपनी गोद जो है वो भर सकते हैं, इसको लेकर भी जिस प्रकार से जो है उनका विरोध है। साथ ही उनका ये कहना है कि सरकार धर्म विशेष को टारगेट करते हुए जो है ये कानून लेकर आ रही है और ज़्यादातर जो नियम कानून में बनाए गए हैं हमारे धर्म को टारगेट करते हुए जो है ये कानून बनाए गए हैं।
हम्म। जी।
लेकिन ये जरूर देखना होगा कि अभी क्योंकि जो विरोध हो रहा था, क्योंकि ड्राफ्ट जो है ना तो मुस्लिम पक्ष की ओर से जो है अभी पढ़ा पढ़ा गया है, क्योंकि अभी पूरी शिद्दत के साथ जो है उस ड्राफ्ट को जो है वो रखा गया है और जैसे ही अब सदन के पटल पर जब इस पर चर्चा होगी, पूरे पन्नों पर जब ड्राफ्ट को जब पढ़ा जाएगा, उसमें देखा जाएगा कि आखिर मुस्लिम पक्ष किसका विरोध कर रहे हैं, क्या उसमें गलत जो है वो संविधान या प्रावधान जो है वो रखे गए हैं या सिर्फ टारगेट करने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद ये देखना होगा कि किस तरीके से जो है विरोध प्रदर्शन जो है वो होता है। हालाँकि अभी अगर देखा जाए ना तो सदन के अंदर इस तरीके का कोई विरोध है या ना सदन के बाहर कोई सामाजिक संगठन या तमाम जो, जो राजनीतिक दल है वो UCC का विरोध करता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन ये जरूर है कि जैसे ही चर्चा शुरू होगी ड्राफ्ट।
ठीक है, ठीक है उपेंद्र, लौटूँगी आपके पास, लेकिन इस बीच विधानसभा में ऋतु खंडूड़ी ने क्या कुछ कहा है UCC पर, सुनवाते हैं।
uttarakhand के लिए एक ऐतिहासिक दिवस है और हम सब बहुत खुश हैं कि UCC टेबल हुआ है और आप सब जानते हैं कि UCC एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विधेयक है और आज मुझे खुशी है कि हम लोगों ने इसको आज सदन में ले किया है। भाई देखिए, ऐसा है, आज दो बजे के बाद चर्चा शुरू होगी, उसमें नेता सदन है, नेता प्रतिपक्ष है, बाकी जो भी बोलना चाहें, इसमें हम चाहते हैं कि एक अच्छा डिस्कशन हो जिसमें सभी के व्यू पॉइंट्स आए, सब लोग अपनी बात को रखें, उसमें कुछ और ऐड करना चाहते हैं, कुछ और बताना चाहते हैं, तो एक अच्छा डिस्कशन की मैं आशा करती हूँ कि सदन में होगा। देखिए, ऐसा है, कोई आज तो हम उसको पारित नहीं कर रहे हैं, आज हम टेबल क्या है, आज चर्चा शुरू होगी और चर्चा जारी रहेगी और जब तक आवश्यकता होगी तब तक चर्चा जारी रहेगी, जब तक हर एक व्यक्ति जिसे इसमें अपना हर एक सदस्य अपना जब तक मत नहीं रख देता है, अपनी बात नहीं कह देता तब तक हम चर्चा करेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, मैं इस बात को कह रही हूँ और बार-बार कह रही हूँ कि महिला ही एक ऐसी आवाज है जो शायद किसी भी धर्म, किसी भी जाति की अगर देखी जाए तो कहीं ना कहीं वो वंचित रहती है राइट्स को लेके, अपने लीगल जो उसकी राइट्स होती हैं उसको लेकर। तो मुझे बहुत खुशी है कि चाहे वो प्रॉपर्टी राइट्स हो, अडॉप्शन राइट्स हो, चाहे वो लिव इन रिलेशनशिप की बात हो, चाहे वो मैरिज रजिस्ट्रेशन की बात हो, इस तरह की अनेक चीजें इस विधेयक में आ रही हैं जिससे मेरी जो बहन है वो सशक्त होगी और विकसित भारत की तरफ एक ये अच्छा कदम होगा।